Hello friends, welcome to my channel home care. उम्मीद करता हूँ आप सब लोग एकदम ठीक ठाक हैं अपने घर में और खुशी से रह रहे हैं। तो चलिए अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। आज का हमारा टॉपिक है Celosia, जिसको COCKSCOMB भी बोला जाता है और जिसको हिंदी में हम MURGAKALGI या कलंगी बोलते हैं। तो फ्रेंड्स, आज जो ये प्लांट आपके सामने रखा हुआ है ये आ, मैं नर्सरी से लेके आया था। जो मैंने आप लोगों को नर्सरी विज़िट दिखाई थी, मैंने ये वहाँ से लिया था। तो ये मैं लेके आया था और इसके साथ एक मैं छोटा सा पॉट लेके आया था जिसमें मैंने अपनी जो दो एलिसम के प्लांट्स थे छोटे-छोटे, वो मैंने लगाए हुए हैं और इससे ये इसमें फैल जाएंगे। और ये ओवल शेप में पॉट मिला है तो कुछ अच्छा सा यूनिक सा मुझे लगा, इसलिए मैंने ले लिया। बाकी और कुछ जो है मैं नहीं लेके आया। तो अब इसके बारे में बात करते हैं। ये जो है फ्रेंड्स, ये WOOLFLOWER भी इसको बोलते हैं। तो जैसे ऊन का गुच्छा सा किसी ने रख दिया हो ऐसा सा लगता है, बिल्कुल वेलवेटी से फ्लावर्स होते हैं, छूने में बड़े मुलायम से, और शनील टाइप सा इसका कुछ टेक्सचर सा होता है। तो बहुत अच्छा ये प्लांट है और बहुत इजी टू ग्रो है और मेंटेन करने, मेंटेन रखना भी बहुत आसान है इसको, बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं मांगता है। तो इसके जो फूल होते हैं ना फ्रेंड्स, देखिए जो छोटा सा खिला हुआ है मेरा, ये ना, आ, ये कम से कम ना, आ, दस हफ्तों तक चल जाता है अगर इसको अच्छा सा टेम्परेचर और वेदर मिले और वाटरिंग इसके अच्छे से होते रहे तो दस हफ्तों तक भी इसका एक फ्लावर चलता रहता है और ये बढ़ता चला जाता है फ्लावर। तो कलर्स में काफ़ी कलर्स में आता है मेरे पास। तो ये कुछ जो है मरून टाइप सा है कुछ इसमें, और जामनी जामनी सा टच है इस फ्लावर में। और बाकी अलग-अलग कलर्स आप ले सकते हैं जो मेरे बहन भाई चाहते हैं इसे लेना, और वो लाल रंग में ले सकते हैं, गुलाबी, पर्पल या मिक्स कलर से भी आते हैं इसमें, शेड जो मिक्स सी होती है वैसी आती है, वो भी आप ले सकते हैं। Celosia जो है फ्रेंड्स, ये शब्द है ग्रीक का, ग्रीक लैंग्वेज का, जिसका मतलब आग होता है। तो अगर इसकी आपने एक वैरायटी और देखी होगी जिसको जो ये है Celosia plumosa and all, in variety में ये ऐसा लगता है जैसे फायर का सा स्ट्रक्चर कुछ इसका फ्लावर देता है, तो इसलिए इसका नाम जो है Celosia पड़ा। ग्रीक वर्ड से लिया गया है ये Celosia शब्द, जिसका मतलब आग होता है। तो सारे फ्लावर्स वैरायटीज़ में वैसे फ्लावर्स तो नहीं खिलते हैं, अलग-अलग तरह के खिलते हैं, लेकिन इसका नाम वहाँ से पड़ गया।
ग्रीक वर्ड से। तो COCKSCOMB भी कहते हैं इसे। COCKSCOMB जैसे आपने मुर्गा देखा होगा कभी, मुर्गे के ऊपर जो वो ऊपर माथे पे होता है उसके, तो वैसा सा इसका जो है फ्लावर वैसा सा भी लगता है, तो इसलिए लोग इसे COCKSCOMB फ्लावर भी प्लांट भी बोलते हैं। तो अलग-अलग नाम पड़े हैं इसके अलग-अलग रीजंस की वजह से, रिजेम्बलेंस की वजह से। तो ये बहुत अच्छे कलर्स में अवेलेबल होता है और जो बहुत ही आसानी से मेरे दोस्त जो नए हैं गार्डनिंग में वो इसे ले सकते हैं, बहुत आसानी से इसे उगाया जा सकता है। ये एक एनुअल फ्लावरिंग टाइप प्लांट है फ्रेंड्स, तो ऐसा नहीं है कि जल्दी से ये चार पाँच महीने में ख़त्म हो जाएगा, नहीं, ये आपके पास पूरा कम से कम एक साल तक रह लेता है और ज़्यादा भी रह लेता है अगर आप इसकी केयर अच्छे से करते हैं तो। एनुअल है ये। लाइट इसको फ्रेंड्स बहुत अच्छी सनलाइट चाहिए होती है, बढ़िया सा फुल सनलाइट इसको आप दीजिए, चार पाँच घं-, पाँच छः घंटे की धूप दीजिए इसे, छः से आठ घंटे की, तो बहुत अच्छा चलता है और इसकी ब्लूम भी बढ़िया आती है और इसके पत्ते भी बहुत सुंदर लगते हैं देखने में। तो पानी की बात करें फ्रेंड्स तो ज़्यादा पानी तो इसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं है और सर्दियाँ आ गई हैं तो सर्दियों में तो बिल्कुल जो है अगर आपने सोगी कर दी मिट्टी तो ये तो सड़ना इसका पॉसिबल है बिल्कुल। और बस ये ध्यान रखना है सर्दियों में कि इसे बहुत ज़्यादा पानी नहीं देना है, बस सॉइल जो है मॉइस्ट रखनी है। जब आपको लगे हाथ लगाने पे कि मिट्टी सूख रही है, देखने में लगे, तो बस उसे नमी दे दी और हफ्ते में एक बार थोड़ा ठीक से पानी दे दिया सर्दियों में, बस ये। बहुत ज़्यादा अगर आपने प्लास्टिक के पॉट में लगाया हुआ है और बहुत ज़्यादा पानी दे दिया तो बर्बाद हो जाता है पौधा उसमें, क्योंकि मिट्टी वाले में तो साइड से भी इवेपोरेशन वगैरह होता है, या मैं कहूँ कि हवा के कांटेक्ट में जड़ आ जाती है तो थोड़ा ओवर वाटर भी कभी-कभी हो जाता है तो प्लांट बच जाता है, लेकिन प्लास्टिक के में ज़्यादा मरने का ख़तरा होता है ओवर वाटरिंग से, तो उसमें तो बहुत ध्यान रखना पड़ता है। पानी प्लास्टिक के पॉट्स में कंपैरेटिवली कम देना पड़ता है एज़ कंपेयर टू सीमेंट के जो पॉट होते हैं और जो हमारे मिट्टी के पॉट होते हैं। तो ये ध्यान रखना है। और फर्टिलाइज़र एक महीने में एक बार ना भी दें तो चलेगा, महीने में एक बार दे दें तो अच्छी बात है, अच्छी ब्लूम आएगी। और ज़्यादा गोबर की खाद इसमें ना डालें क्योंकि nitrogen high rich nitrogen fertilizer अगर आप देंगे, कंटेंट उसमें नाइट्रोजन का ज़्यादा होगा, तो फिर दोस्तों जो फिर तो इसमें पत्ते ही पत्ते आएंगे, फ्लावर इसका छोटा छोटा आएगा। तो जो है अर्ली ग्रोइंग स्टेज में तो आप इसे नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र या गोबर की खाद दे दीजिए, लेकिन बाद में कोशिश कीजिए हाई फास्फोरस या पोटेशियम रिच फर्टिलाइज़र देने की, उससे इसकी ब्लूम्स का कलर बहुत प्यारा आएगा। तो अगर आप ऑर्गेनिक दे, इनऑर्गेनिक देना चाहते हैं तो आप एन पी के पाँच दस पाँच या जिस या पाँच दस दस, मतलब मेरा कहने का ये है कि जिसमें फास्फोरस की क्वांटिटी ज़्यादा हो वो देना है और पोटेशियम की ज़्यादा हो कंपैरेटिवली नाइट्रोजन के।
तो मेरा बनाना पील फर्टिलाइज़र भी आप इसमें दे सकते हैं, उसमें भी फॉस्फोरस और पोटेशियम होता है। और थोड़ा सा अगर ऑर्गेनिक मैं आपको बता रहा हूँ, और थोड़ा सा गोबर खाद बारह इंच के पोट में एक दो चम्मच डाल सकते हैं। तो बस वो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है और हो गया ये। और जो एन पी के है वो मैंने आपको इनऑर्गेनिक भी बता दिया, ठीक है दोस्तों। तो बस यही ध्यान रखना है और डिसीज़ से बचाना है। डिसीज़ को जो है स्पाइडर माइट्स और एफिड्स लग जाते हैं। एफिड्स छोटे छोटे हरे हरे से कीड़े होते हैं, फिर वो बड़े होके वो भिनके से बन जाते हैं, जो पीले रंग के कपड़ों पे चिपकते हैं, वही होते हैं एफिड्स। और स्पाइडर माइट्स क्या करते हैं, जाला जाला सा बना देते हैं, वो प्लांट सारा ख़राब हो जाता है। गेंदे में बहुत लगता है स्पाइडर माइट्स, तो उससे आप लोगों को याद आ गया होगा क्या होता है। तो बस उसके लिए ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड यूज़ कर सकते हैं आप। कुछ भी लहसुन का पेस्ट बना के पाँच दस कलियों का, उसको एक ग्लास यानी two fifty M L water में डाल के आप उसको पंद्रह बीस मिनट उबाल के और फिर उसका जो है आप डाइल्यूशन कर सकते हैं। वन पार्ट पा, उसके पाँच पार्ट पानी के मिला के उसे स्प्रे कर दीजिए, वो एक ऑर्गेनिक जो है पेस्टिसाइड हो गया। नहीं तो आप इन इनऑर्गेनिक पेस्टिसाइड ले सकते हैं, मार्केट में बहुत सारे अवेलेबल आते हैं, और जिस क्वांटिटी के हिसाब से उस पर लिखा रहता है उसी हिसाब से आप दे दीजिए अपने प्लांट्स में। और प्रोपोगेशन फ्रेंड्स सीड से बहुत अच्छी तरह स्टार्ट हो जाता है। जहां आप लगाओगे अपने आप इसके बीज जो हैं, बहुत सारे बीज इसके फ्लावर में से निकलते हैं, काले काले चमकीले से भी शाइनी, और वो गिरते ही जहां गिरते हैं वहीं अपने आप उग जाता है। और अगर आप इसके सीड्स को अगर खुद भी नहीं ग्रो करते हैं ना सीड से, तो खुद जहां अपने आप फ्लावर प्लांट होता है वहीं इसके कई सारे साइड से निकल आते हैं, बीज गिरते रहते हैं और पौधे बनते रहते हैं। तो कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं आप आसानी से, तो या तो कटिंग से कीजिए या सीड से कीजिए। जल्दी पौधा चाहिए तो कटिंग से कर सकते हैं आप। और कटिंग में ये होता है कि कभी-कभी सक्सेस नहीं भी मिलती है, तो सीड से तो हमेशा जो है अच्छी खासी सक्सेस मिल जाती है। तो जब भी आप पौध बड़ी हो जाएगी जिसकी दो इंच तीन इंच तक, तो उसको आप अलग-अलग लगाएंगे और आठ से बारह इंच का स्पेस रखेंगे अपने garden में, और पोट में लगाएंगे तो बारह इंच के पोट में आप इसका एक प्लांट लगाएंगे या दस इंच के पोट में। फिर वैरायटीज़ बहुत सारी हैं इसकी फ्रेंड्स, सेलोसिया अर्जेंटी और Celosia plumosa, Celosia nitida, Celosia trigyna, नाम भी इतने इतने अजीब अजीब हैं, मेरे से बुलते भी नहीं हैं। और ब्रेन सेलोसिया जो हमारा जो है देखने में नहीं लगता दिमाग जैसा, वो ब्रेन सेलोसिया है, मतलब जैसे वो अखरोट जैसी सी शेप में इसके फ्लावर एक गुच्छा सा बना लेता है, उस वैरायटी को जो हमारा कॉमन है उसको ब्रेन सेलोसिया कहते हैं। तो देखिए ये जो कुछ इमेजेस हैं फ्रेंड्स, ये ब्रेन सेलोसिया की हैं, इसमें भी काफ़ी कलर्स आते हैं वैरायटी में, और देखिए कितने खूबसूरत हैं। देखिए इसमें ब्रेन लाइक कन्वर्जेंस होती हैं, तो कुछ कुछ अखरोट जैसी शेप जो है फ्लावर में होती है, और जैसा हमारा दिमाग लगता है ह्यूमंस का, वैसा ये देखने में लगता है।
तो मैं आपको वो दिखा देता हूँ। देखिए ये पोट में लेके आया था इसके साथ। तो मैंने जो आप लोगों को दिखाई थी ना एलिसम, दो अलग अलग छोटे छोटे पोट्स में, वो मैंने इसमें ओवल शेप पोट में लगा दिया है। अब मैं इसे और भी सारी चीज़ें डाल के डेकोरेट करूँगा। तो कुछ यूनिक सा मुझे लगा ओवल शेप में। देखिए मैंने जैसे एक छोटी सी गणेश जी की स्टैचू रखी हुई है इसमें, तो मैं इसे और डेकोरेट करूँगा अभी और एक मिनी छोटा garden इसमें मैं बनाऊँगा। तो मैंने इसकी सारी ब्लूम्स हटा दी जिससे ये और भी फैले। तो thanks for watching my video friends, please like, subscribe and share my video. Have a happy day, happy gardening, take care.